चलो बच्चों, हमने थ्योरी बहुत पढ़ ली, अब हम लोग इसका एक क्वेश्चन देखते हैं रिलेशन का। यहाँ पे बेटा आपको एक दिया गया है रिलेशन जो सेट ए से सेट ए पर डिफाइंड है, ओके, और आपको सेट ए दिया भी गया है one comma two comma three comma four comma five comma six, ठीक। और आपसे कहा जा रहा है रिलेशन are जो है वो इस तरीके से है कि सेकंड एलिमेंट बी क्या है, सेकंड एलिमेंट वो फर्स्ट एलिमेंट ए से एक ज़्यादा है। इसका मतलब जो भी फर्स्ट एलिमेंट होगा उसमें वन ऐड करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, सेकंड एलिमेंट। इस तरीके के रिलेशन के लिए बेटा आपको चेक करना है क्या ये इक्विवेलेंस रिलेशन है। हमने बताया अभी आपको इससे पहले वीडियो में कि इक्विवेलेंस रिलेशन वो होता है जो कि रिफ्लेक्सिव हो, सिमेट्रिक हो और ट्रांजिटिव हो। तो हम इसको सॉल्व करेंगे और जो हमने टेक्निक आपको बताई है उसी चीज़ का यूज करेंगे। तो इसका सॉल्यूशन देखिए, सबसे पहली चीज़ हम लोग चेक करेंगे रिफ्लेक्सिव। तो बेटा हमने रिफ्लेक्सिव की आपको क्या डेफिनेशन बताई थी कि अगर ए कोमा ए वो आपके रिलेशन में हो, ठीक है, for all value of A belongs to set A, ठीक है, सेट ए में जितने भी एलिमेंट हैं उन सभी की वैल्यू के लिए जुड़वा वाले ऑर्डर्ड पेयर रिलेशन are में आने चाहिए। तो ज़रा देखो कि इस रिलेशन में क्या ए कोमा ए आएगा। अब ज़रा इस रिलेशन को देखो, रिलेशन आपको दिया गया है बी बराबर ए प्लस वन। तो अगर हम लोग, ये क्या है पहला एलिमेंट और बी क्या है दूसरा एलिमेंट, तो दूसरे एलिमेंट की जगह जब हम लोग ए रखेंगे तो ए बराबर ए प्लस वन, तो बेटा क्या ये पॉसिबल है? आप ही बताइए क्या ये पॉसिबल है? बिल्कुल नहीं है। कोई भी नंबर अपने आप में वन ऐड करने पे वही नंबर आ जाए, ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब इस रिलेशन में ए कोमा ए नहीं होगा, ठीक है। अगर आप इस रिलेशन को, ये तो आपको सेट बिल्डर फॉर्म दी गई है, आप अगर रोस्टर फॉर्म में लिखना चाहें तो रोस्टर फॉर्म में लिख सकते हैं आप, तो वहाँ से भी आप क्रॉस चेक कर सकते हैं। तो देखिए ए की वैल्यू क्या होगी, one two three four five six, इसी में कुछ होगी। तो ए की वैल्यू पहले वन लीजिए, तो बी की वैल्यू क्या है, ए से एक ज़्यादा, तो वन से एक ज़्यादा क्या हो जाएगा, टू। इसी प्रकार से आप ए की वैल्यू जब टू लेंगे तो बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक ज़्यादा थ्री। इस प्रकार से ए की वैल्यू जब थ्री लेंगे तो बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक ज़्यादा फोर, ठीक है। आपको ये ध्यान रखना है ये जो रिलेशन है ये पहले और दूसरे एलिमेंट के बीच में वैलिड होना चाहिए बस, ठीक है। अब हमने थ्री ले लिया, अब ए की वैल्यू फोर लेंगे तो बेटा बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर प्लस वन फाइव।
इसी तरीके से हम लोग ए की वैल्यू फाइव लेंगे तो बी की वैल्यू हो जाएगी सिक्स। ऐसे ही ए की वैल्यू सिक्स लेंगे तो बेटा जब ए की वैल्यू सिक्स लोगे तो six plus one seven, B की वैल्यू क्या आ रही है सेवन। क्या सेवन सेट ए में है? नहीं है। और हमें पता है कि पहला एलिमेंट ए से होना चाहिए और दूसरा एलिमेंट भी ए से ही होना चाहिए, तो सेवन तो ए में है नहीं, इसका मतलब ये सिक्स कोमा सेवन वाला ऑर्डर्ड पेयर जो है ये इसमें नहीं आएगा। तो आपका relation ये बन गया। इसके अंदर कितने ऑर्डर पेयर आ रहे हैं? One two three four five. आई बात समझ में? जो ये relation दिया गया है उसी की ये रोस्टर फॉर्म है। तो देखिए क्या इसमें one comma one, two comma two, three comma three आ रहा है? नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब ये रिफ्लेक्सिव नहीं है। अगली चीज़ बेटा आपको चेक करनी है सिमेट्रिक, ठीक है। तो देखो हम लोग यहाँ रोस्टर फॉर्म से भी चेक कर सकते हैं। वन कोमा टू हमने सिमेट्रिक के लिए क्या बताया था, हर ऑर्डर्ड पेयर का उल्टा आर में होना चाहिए। तो देखो वन कोमा टू है, चेक करो क्या टू कोमा वन है कहीं पे? नहीं है। तो इसका मतलब अगर एक का भी उल्टा नहीं मिल रहा है तो सिमेट्रिक नहीं है, आगे आपको चेक ही नहीं करना है। तो इसका मतलब ये सिमेट्रिक भी नहीं है, ठीक है। उसके बाद तीसरा आपको क्या चेक करना है, ट्रांजिटिव। तो बेटा देखो ट्रांजिटिव में क्या करते हैं, ट्रांजिटिव हमने हमने बताया था पहले दो ऐसे ऑर्डर्ड पेयर ढूंढो जिनका फर्स्ट और लास्ट एलिमेंट सेम हो। तो इस ऑर्डर्ड पेयर को और इस ऑर्डर्ड पेयर को देखो, इन दोनों में ही आप देख सकते हैं कि इसका सेकंड एलिमेंट टू है और इसका फर्स्ट एलिमेंट टू है, सेम है। तो इसका मतलब वन कोमा थ्री वाला ऑर्डर्ड पेयर होना चाहिए। चेक करो कहीं वन कोमा थ्री दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा है, इसका मतलब ये ट्रांजिटिव भी नहीं है। आगे बात समझ में? तो ये relation ना तो रिफ्लेक्सिव है, ना सिमेट्रिक है, ना ट्रांजिटिव है, तो इक्विवेलेंस तो बिल्कुल नहीं होगा। तो आप क्या लिखेंगे, नोट इक्विवेलेंस। पहले आप कॉन्सेप्ट सीख लीजिए, क्वेश्चन को सॉल्व करना सीख लीजिए, उसके बाद कैसे लिखना है ये हम आपको सिखाएंगे। ओके, अब एक example और ले लेना बेटा। ये देखिए यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, यहाँ पे आपको एक relation दिया गया है जो सेट ए से सेट ए पर डिफाइन किया जा रहा है। और relation की डेफिनेशन क्या है, relation की डेफिनेशन हमने बताया था हमेशा कोलन के बाद लिखी जाती है। तो relation आपका डिफाइन किया जा रहा है कि पहला एलिमेंट ए, ओके, दूसरे एलिमेंट से या तो छोटा हो या बराबर हो। आई बात समझ में? relation क्या है कि पहला एलिमेंट दूसरे के या तो बराबर होगा या छोटा होगा। चलिए अब इसको चेक करते हैं क्या ये सिमेट्रिक, रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव है कि नहीं है। ठीक है, सॉल्यूशन देखिए। सबसे पहले हम लोग रिफ्लेक्सिव चेक करेंगे।
तो बेटा देखिए यहाँ पे आपको सेट ए दिया नहीं गया है, सेट ए क्या है दिया नहीं गया है, तो इसका मतलब इसकी रोस्टर फॉर्म नहीं बना सकते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हम लोग कॉन्सेप्ट से इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो रिफ्लेक्सिव relation का कॉन्सेप्ट क्या था, ऐसा relation जिसमें ए कोमा ए वो आपके relation are में हो, ठीक है, for all value of A belongs to set A, ठीक, ये डेफिनेशन थी। तो ज़रा सोचो क्या ये ए कोमा ए इस relation को सेटिस्फाई कर रहा है? क्या ए ए से छोटा और उसके बराबर है? तो छोटा तो नहीं लेकिन बराबर तो होता है। इसका मतलब हमें दोनों कंडीशन, दोनों में से कोई भी एक कंडीशन फॉलो होनी चाहिए, या तो छोटा हो या बराबर हो, तो बराबर तो है, तो इसका मतलब ये फॉलो कर रहा है। इसका मतलब ए कोमा ए जो होगा वो आपके गिवन relation का एक ऑर्डर्ड पेयर है। तो यहाँ से हम लोग कह सकते हैं कि हमारा relation रिफ्लेक्सिव तो है, ठीक, पहला क्लियर। नेक्स्ट, अब बेटा ट्रांजिटिव, ओ सॉरी सिमेट्रिक चेक करेंगे, ठीक है। सिमेट्रिक के बेटा डेफिनेशन, जब भी आपको सेट नहीं दिया गया हो, सेट आपको रोस्टर फॉर्म में नहीं दिया गया हो, तो आपको relation को कॉन्सेप्ट से ही, जो डेफिनेशन है रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव की, उसी से ही सॉल्व करना है। तो पहले सिमेट्रिक की डेफिनेशन बताइए क्या है कि ए कोमा बी अगर आर में है तो इसका मतलब बी कोमा ए भी आर में होना चाहिए, ठीक। और ज़रा बच्चों ये बताओ, अगर ये चीज़ है ए कोमा बी आर में है, इसका मतलब बी जो होगा वो, सॉरी ए जो होगा वो बी से छोटा या उसके बराबर होगा, ठीक। और अगर ये इसमें आर में है तो इसका मतलब बी कोमा ए भी आर में है, तो अगर बी कोमा ए आर में होगा तो ये भी relation को फॉलो कर रहा होगा। तो relation क्या है, पहला एलिमेंट मतलब बी वो क्या होगा, छोटा होगा या, या बराबर होगा दूसरे एलिमेंट के, ठीक। क्या ये दोनों चीज़ एक साथ संभव हो सकती हैं? सॉरी इसको ए लिखेंगे, मतलब कोई ए बी से छोटा भी है और यहाँ पे देखिए ए बी से बड़ा भी है, तो कोई ऐसा नंबर है जो किसी दूसरे नंबर से छोटा भी हो बड़ा भी हो? ऐसा तो हो ही नहीं सकता है भाई। कोई भी नंबर है, दो है मान लीजिए, दो अगर एक से बड़ा है तो क्या दो एक से छोटा हो सकता है? नहीं हो सकता है। तो इसका मतलब ये दोनों एक साथ तभी पॉसिबल होंगे जब ए और बी क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है। तो इसका मतलब ए और बी बराबर होने का मतलब ए कोमा ए ये केवल आर में होगा। आई बात समझ में? लेकिन ए कोमा बी और बी कोमा ए आर में नहीं हो सकते हैं, क्योंकि ऐसा कोई नंबर नहीं है जो किसी दूसरे नंबर से छोटा भी हो और उसी से बड़ा भी हो। तो इसका मतलब आपका relation सिमेट्रिक तो नहीं है। यहाँ तक क्लियर हो गया। हमने प्रूफ कर दिया है कि हमारा relation रिफ्लेक्सिव तो है लेकिन सिमेट्रिक नहीं है। अब ट्रांजिटिव के लिए देखिए, तो बेटा ट्रांजिटिव की क्या डेफिनेशन है? ट्रांजिटिव की डेफिनेशन है कि अगर ए कोमा बी आर में है, ठीक, और बी कोमा सी आर में है, तो इसका मतलब क्या है कि ए कोमा सी भी आर में होगा, ठीक है। अब इससे इसको अपने relation में रखो। हमारा relation क्या था, पहला एलिमेंट दूसरे से छोटा हो, तो ए कोमा बी अगर आर में है तो इसका मतलब ए बी से छोटा है या उसके बराबर है, ठीक। बी कोमा सी आर में है, इसका मतलब बी सी से छोटा है। तो क्या इन दोनों से निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि ए सी से छोटा है? देखिए ए बी से छोटा है और बी सी से छोटा है। यहाँ पे देखिए ए बी से छोटा है और बी सी से छोटा है, इसका मतलब सबसे बड़ा कौन हुआ, सी, और सबसे छोटा कौन हुआ, ए। इसका मतलब ए सी से छोटा हुआ, इसका मतलब ए सी से छोटा हुआ तो ए कोमा सी आर में होगा, क्योंकि यही तो आपका relation है कि पहला एलिमेंट दूसरे से छोटा हो, तो पहला दूसरे से छोटा है तो ये आपका आर में होगा। इसका मतलब हर element A comma B, sorry her ordered pair A comma B और बी कोमा सी के लिए ए कोमा सी आर में होगा, तो आपका relation ट्रांजिटिव है। तो आपका relation रिफ्लेक्सिव है, ट्रांजिटिव है, लेकिन सिमेट्रिक नहीं है, तो इसका मतलब इक्विवेलेंस नहीं होगा। तो that's all. आगे आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट में लिखिए। Thank you.